थारत में चुनावों का मौसम चल रहा है और जिस वक्त आप और हम ये बात चीत सुनेंगे तो उस वक्त फिसरे चरण का मद्दान हो रहा था और शाम तक क्या वोटिंग ठत्म हो जाएगी बारहाल चत्या का विशय है प्रधान मंत्री मोदी का मुसलिमों को लेकर दिया गया एक बयान उन्होंने मुसलिम समुझाय से इस बार सीधे सीधे आत्म चिंतन यानी इंट्रोस्ट्रिक्शन की बात कह दिया है इसके साथ ही उन्होंने मुसल्मानों को कई और सला भी थी मैं ह ने इस बार सीधे एट्रेस्ट किया है मुस्लिम समधाय को और कहा है कि उनको इंट्रोस्पेक्शन करने की आत्म चिंतन की जरूरत है इसके साथ और भी कैसला है इस वाक्व को कैसे देखे हैं बिल्कुल मैं इसमें यह जोड़ना चाहूंगा व्यालोग जी कि भारत में आजा और कुछ खास दलों एक तरह से अपने ओट बैंक और अपने समर्थक आधार के रूप में विक्सित किया है आजादी के बाद तो यह बहुत ज्यादा बढ़ा और उसके बाद निश्चित और पर चुकी सरकार कॉंग्रेस कि रही है तो सिधा सिधा यह आरोप कांग्रेस प में तब्दील किया और वह ऐसा बन गया कि तिर्फ उसके लिए वोटिंग करता रहा बाद के दिनों में समाजवादी धड़े के भी कुछ दल जैसे पिहार में राश्ट्री जनता दल है लालोयादों का या उत्तर प्रदेश में मुलाइम से अधार समाजवादी पार्टी ह दौर्टी पार्टी आप देखेंगे और और पीश्टिस राजटार सक्ष्चर कमेटी की रिपोर्ट है कि Muslim समूदाय को उसका कुछ मिला नहीं, बदले में, मतलब भारत के दूसरे समूदायों को आप देखेंगे, कि जिस तरह से वो बढ़ते चला गया है, आगे बढ़ता गया है, उसका विकास होता गया है, उसकी तूलना में मुस्लिम समुदा है जो एक खास पार्टी का किसी इलाके में राष्टी अस्तरपर कॉंग्रेस का और इलाका इलाका में कुछ खास पार्टियों का वे तरस बंधा कोट पइंक बना रहा उसको मिला नहीं शिख्छा कस्तर पर देखिए जन संख्या ब्रिद् सीमा के बाद जनसंख्या पृति भी किसी की समुधाय के लिए कि देश के लिए उचित नहीं होती है उसके विकास में बाधक होती है तो मुझे ऐसा लगता है कि यह सब जो सवाल हैं मुस्लिम समुधाय के प्रति और इसी वजह से परधान मंत्री ने उनसे यह आत्म मंधन करन कि अपील की है उनसे गुजारिश की है कि भया आप तो सोचो कि जिसको वोट बैंक अब तक बने रहे है इसका फायदा आपको सामाजिक और राश्ट्री अस्तर पर क्या मिला है सिवा एक वोट बैंक बनने के और जैसे कह सकते हैं कि एक मरलब बैंक बन करके एक सीडी लकीर पर ही चलते हुए वोट डालना किसी खास दल को और सिर्फ यह करना कि कथित हिंदुवाद के नाम पर हिंदु विरोध के नाम पर वर्चस्व के नाम पर आप राश्ट्री जो विचार धारा के दल है जिसमें भार्ती जंतापाटी प्रमुख है उदर महाराष्ट लिए हम लोग इस पर बात कर रहे हैं लेकिन मुस्लिम समुदाय के कुछ प्रकर बुद्ध जीवी जैसे हिलाल अहमद है उनको मैंने अभी हाल ही में सुना था वो भी यह सवाल उठा रहे हैं आरिफ मुहम्मद खान इसको उठाते रहे हैं जो खुद कॉंग्रेस से ही परान से चर्चित सक्सियत रहे हैं या जो भारत में जो तीन तलाक और हलाला का जो मुस्लिम समुदाय में दूस्प्रभाव रहा है उसको खिलाफ अगर आवाज उठाने वाले हैं तो ऐसे लोग मुद्ध मुद्ध समुदाय से भी उभर क्या रहे हैं और जो लोग कभी प्रभावी अपील है प्रधान मंत्री ने किया है लेकिने समाज के कई वर्गों की और से उठने लगा है तो मुझे लगता है कि इसको इस अंगल से देखना चाहिए इस नजरीय से देखना चाहिए जी और प्रधान मंत्री ने दो तीन और सलाह दे दिये उन्होंने एक बात हुआ भी कही जो आपने बताई कि वो बंधक न बने भुले तोर पर ये चिंता करें और जिस बात पर अ दंगे नहीं होगे और सबसे पहले वह आत्म चिंतन की बात करते हैं बिल्कुल बिल्कुल देखिए यही तो है कि अगर जो मुस्लिम समुदाय है एक बल्क ठोक ओट बैंक के रूप में विक्सित नहीं हुआ होता एक खास दल या इलाके के खास दल के पीछे चलने के लिए एक दम से आंख मुद्ग तयार नहीं हुआ होता तो शायद गुजरात के जो गोधरा दंगे हुए हैं या जो कार से उपों पर हमले हुए थे उसकी प्रतिक्रिया हुए ती अवस्प्रतिक्रिया में जो दंगे हुए वह इतने दंगे भी नहीं होते और इसको लेकर के एक खास तरह का नेरेटिव एक खास तरह के वायचारी की को विक्सित करने की कोशिश नहीं हुई होती क्योंकि अब यह दो हजार दो की घटना है और उसके बाद आप देखेंगे और 1992 से तो हलागी शुरुवात होती है वल्कोट बैंक तो मुसलिम रहा है लेकिन फिर भी उसम रहे हैं लेकिन 1992 और 2002 के बाद एक तरह से चावतरफा जो कोशिश हुई मुसलिम को अपने खेमे में लाने की और उनका रहनुमा बनने की उनका एक मात्र मसीहा बनने की उसका एक दुश्प्रभाव यह हुए कि मुसलिम समुदाय कहीं मलब बहु संख्यक समुदाय कि तुल लेकिन यह सच है कि कई बार यह जो चीजें वह टाली जा सकती थी और शायद इये इस सब्सक्राइब असान तब होता जब बनने की या इस तरह से प्रक्तिक्रियाएं आने की एक थास ब्यक्ति को टार्गेट करने की चीजें नहीं डिवलब होती मुझे लग रहा है कि प्रधानमंत्री अब उस हैसियत पर है कि वह कह सकते हैं और उन्होंने एक काम भी किया है पिछले 10 सालों में खास्तों पर आप द दी जाएगी इसके बाव और मुस्लिम वोट बंक कि इसके नाम पर बना रहा तो कोट बैंक बना रहा है इसके बावजूद ऐसी कुछ घटनाय नहीं हुई उल्टा आप देखेंगे मैं समय डाटा लेकर करके नहीं बैठा हूं लेकिन आप देखेंगे कि अल्पसंखक समु पर चाले देने के लिए उसमें उनके नाम पर कोई भेद भाव नहीं हुए है यह मुझे मुझे लगता है कि यह जो प्रृधान मंत्री के पास उपलब दी है है शायद इसी वज़ा से वो यह कहने की हैसियत में है लेकिन अगर यह प्लब्दी नहीं होती तो यश्यकीन मान तो बैचारिकी का जो बंधक बनना है वो समुदाय तक इस तरह से सोचता ही है कि वो इसको भी दिरोज में ही ले देटा तो मुझे लगता है कि यह कर शुरुआत होती और कहीं में बदलाव आएगा और यह मैं इस बात से मतलब अभी एकदम से यह नहीं मान लूगा कि तुरत बदलाव होता है यह अभी शुरुआत होगी और यह अगर यह से शुरुआत हो गई तो जिन डलों ने अभी तक मुस्लिम मोट बेंग को पंधक बना करके मसीहाई के अंदाज पिश के लिए थैंक यू बहुत इसके लिए थैंक यू यह थैंड़ आपकार अधिश्ट इस अन एब्डिप लाइफ प्रड़कास्ट